हेलो फ्रेंट्स वेलकम बेक तो मा यूटूब चैनल कैसी आप सब लोग आप सब का श्वागत है मेरे यूटूब चैनल पर दोस्तों आज मैं करने वाली हूँ अपने वासरों की डीप क्रीमिंग यह दिखो इसमें जब यह लगाया ओब न तो वाइट सेमेंट और यह जो का इसको मैं भी क्लीन करने वाली हूँ और पहुत सारी जगेर लगने हुआ है क्योंकि मैं हमेरे साफ करते में बड़ा बड़ा जल्दे वाजी में साफ करते हैं यह अच्छा सी कि पर्स का मैंने नीचे वाला किया था तो यह बहुत काला हो उदु ता टोईलेट सीट की सब्सक्राइब नहीं नहीं साफ हो रहा है तो अभी मैं इसकी सहाइता से इसको निकाल लेती हूं और ताइम बहुत हो गया है लगकुम 10-30 का हो गया होगा अभी तक मैं नहाई नहीं करके काम होते हैं यह पूरे लिख में और रहें नहीं होते हैं तो ओड़ा जल्दी यह बहुता बहु सूचते है कि दिदी लगे रहेगे काम में, तो मैं मना भी करते हूं फिर भी यह लगी रहती है काम में, तो फटा-फट करके अब मैं सर्प से इसको साफ करोंगी, इसको शाफ कर लेती हूं इसको पानी वाले उते ने फवरा इचे दि इसमें भी पानी में मिट्टी से आती है तो यह बंद हो जाता है इसको मैं भी निकाल करके खोल दखे इसको भी साफ करूंगी पानी का जो फोर्स है तो कम हो जाता है अगर इसमें लिक्ती लग जाए तो चली फटा फट कर लो तो इसको शाफ कहां से सुरू करो कुछ समझी भी नहीं आता है हाते हैं पपड़े दोते हैं तो यह जो नलो होते हैं इनमें भी छिप्पे पढ़ ही जाते हैं अगर डेली इस पे हाथ नमावा ना पानी की ही दाव बढ़ जाते हैं जो कि दिखने में भी अच्छे नहीं लगते हैं तेरे डमरू की दूने सुनी के अरे लाइट गई है मैं इसको किलेन कर लेती हूँ लाइट आएगी फिर मिलूगे आप लोग उसे तो गईज यहाँ पे मैंने बातरूम की किलेनिंग सुरू कर ले थी मैंने सुचा नहाने से पहले मैं फटावड बातरूम साप कर लेती हूँ हर दो चार दिन या चार पांदिन में बातरूम की अच्छी तरह से डीप किलेनिंग ना करो न तो पहले नहाते हैं या कपड़े दूलते हैं तो इदर वदर टैल्स पे चिपए चिपए और जो हमारे टैप होते हैं इन में पानी के भी दाग पढ़ जाते हैं तो मैंने सुचा नहाने से पहले मैं एक बार अच्छी तरह से क्लीनिंग कर लो अभी पांच शे दिन पहले म पहले मैं अपना सबसे पहले टौइलेट कर लिया है उसके बास मैं यह जो वाल की टाइल्स हैं इन पर फटा पड़ करके सर्प मैंने रखा है यहां पर नीचे में दिख रहा है कि बरतंद होने का जो इसक्राव होतन है यह पुराना हो जाता तो मैं इसे कीचन की टैल्स या यहां पर थोड़ा सर्प रखा और यह गिसे हुए पुराने इस करब से मैं इसको अच्छी तरह से टाइल्स पर मैंने लगा लिया था उसके बाद मैं इन में पाने डाल ले हूँ तो टाइल्स मेरी वाल की अच्छी तरह से साफ हो गई थी बीच में लाइट चली गई थी फिर मैंने वीडियो ने बनाई अब जाके मैं फ्लोर के टाइल्स साफ कर रही हूँ इतनी काली हो रही थी निए मैंना सिमेंट यहीं लगा हुआ तो यह तुम्हें सिमेंट मैंने परसोन निकाल दिया था और अभी मलब इतना ज़्यादा भारी नहीं हुआ मिर को साफ करने के लिए तो पड़ापड करके मैं इसको साफ कर लेते हूँ और मैंने गलते से मुझे पताने था इस पे सावर ओन है मेरे बाल इसलिए बच्चे नाये होंगे उन्होंने सावर ओन के और जैसे मैंने नल खोला सारा पाने मेरे सिर में गिरा इसलिए मेरे बाल ऐसे गीले हो र पोटे पीप टिए पर पर पाउं पर सब्सक्राइब 6 को मैचिंग सब्सक्राइब नीचे फ्रोर के लिए लेकिन वो मुझे कलर ज्यादा अच्छा ने लगा उसमें क्या होता है कि हमारा जो बात्रूम है वो ज्यादा बड़ा भी ने दिखा खुला और अंधेरा अंधेरा साथ दिख पीगा देखे मैं यहां पर बेग गई थी मैंने जैसे नल ओन किया तो इस में सावर